Hello and welcome friends, आज हम बात करने वाले हैं Contra वाउचर के बारे में और Contra वाउचर में हम कैसे एंट्री करेंगे। और ये वीडियो खास तौर पे अंकित नाम है इनका और इन्हीं के लिए मैंने बनाया है। और इन्होंने सवाल किया है कि cash withdrawl करना हो कैश तो हम कैसे करेंगे। तो चलिए ये देख लेते हैं इसको कि हम कैसे करेंगे। तो पहले मैं क्या करता हूँ, इससे बाहर आ जाता हूँ और यहाँ पर गेटवे ऑफ टैली पर हम आ चुके हैं। अब अब एक कंपनी हमारे पास है अनिल एंड सन्स, ठीक है। अब हम जाएंगे सीधा अकाउंटिंग वाउचर में। आप we press कीजिए कीबोर्ड से, आप आ जाएंगे अकाउंटिंग वाउचर में। और Contra वाउचर में आने के लिए आपको यहाँ पर साइड में आपको दिखाई दे रही है हरी रंग की पट्टी, इस पट्टी में आपको कंट्रा यानी ये कंट्रा, इस पे क्लिक करना है माउस से, अदरवाइज आप एफ फोर फंक्शन बटन भी प्रेस कर सकते हैं। हमको एंट्री सीखनी है डेबिट एंड क्रेडिट में। तो एक बहुत ही आसान सा रूल मैं आपको बताता हूं, आप डेबिट क्रेडिट में भी एंट्री बहुत आसानी से कर पाएंगे। इसके पहले मैंने टू और बाई के फॉर्म में, अकाउंट वाले फॉर्म में हमने एंट्री बताई थी और काफी ज्यादा वो भी वीडियो आप लोगों ने पसंद किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये एंट्री कैसे होगी वो समझिए। देखिए, जो कैश होता है ना वो भी हमारी एसेट है यानी संपत्ति है, और जो बैंक में हमने पैसे रखे हैं अपने अकाउंट में वो भी हमारी संपत्ति है। Contra वाउचर में कौन सी एंट्री होती है? अपने ही बैंक से पैसे निकालना, अपने ही बैंक में पैसे जमा करना, ये सब एंट्रीज जो है Contra वाउचर में होती हैं। अब हमको क्या करना है, जब भी हमारी संपत्ति घटेगी, ध्यान रखिएगा कि जो हमारा बैंक अकाउंट में पैसा है वो भी हमारी संपत्ति है, जो हमारे पास कैश पड़ा हुआ है वो भी हमारी संपत्ति है यानी एसेट है। जब भी हमारी संपत्ति घटेगी तो उसी को क्रेडिट करेंगे और जहां जाएगी उसे डेबिट कर देंगे, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है यहाँ पे, जैसे मान लीजिए कि हम क्या कर रहे हैं, कैश जमा करवा रहे हैं। अब हमारे पास एक लेजर मैंने बना रखा है पी एन बी का, आप आसानी के साथ क्रिएट कर सकते हैं। अल्ट के साथ सी प्रेस कीजिएगा और जैसे मान लीजिए आपको लेजर बनाना है सेंट्रल बैंक, मैं यहाँ पे बना के दिखा देता हूं, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ये मैंने लिखा, एंटर प्रेस किया। इसको जाए इसको जाने देंगे हम बैंक अकाउंट में। अगर साइड में आप देख रहे हैं यहाँ पे अलग अलग प्रकार के ग्रुप्स आ रहे हैं, यहाँ बी प्रेस कीजिएगा तो बैंक अकाउंट आपको डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ से बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए, कर लिया। यहाँ पर अकाउंट नंबर डाल सकते हैं, जो भी आपका अकाउंट नंबर है, I F S C code वगैरह जो भी हो डाल सकते हैं। फिलहाल मैं ब्लैंक छोड़ता हूँ ये सब, एंटर प्रेस करके इसको एक्सेप्ट करा लेता हूँ। ये हो गया। तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से पैसे निकाले जा रहे हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से पैसे नहीं निकाल रहे हैं, हम कैश जमा कर रहे हैं अपने सेंट्रल बैंक में। तो यहां कैश कर देंगे, कर दिया।
यहां पे मान लीजिए दो हजार रुपए हम जमा कर रहे हैं सेंट्रल बैंक में, एंटर प्रेस किया, यहां पर पी एन बी आ रहा है, कई लेजर्स मैंने पहले से बना रखे हैं तो वो शो कर रहा है, हमें फिलहाल सेंट्रल बैंक रखना है, यहाँ पे ये सेंट्रल बैंक कर दिया हमने। ओके, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया। अब कितनी नोटें हैं उनकी डिटेल, तो दो हजार के पास एक नोट है, एंटर प्रेस किया, ये आ गया। ठीक है, अब यहां पर नरेशन में आप दे सकते हैं, जैसे मैंने लिखा यहां पे the amount bank account, ये नरेशन में दे दिया हमने, बस एंटर प्रेस किया और इसको एक्सेप्ट करा लिया, ये हमारा काम हो गया। तो बहुत ही आसान है, डेबिट क्रेडिट के भी फॉर्म में एंट्री करना बहुत ही आसान है। मैं फिर आपको दिखाता हूं। इस बार हम इस बार हमने पैसे जमा किए, अब हम पैसे निकालेंगे। तो याद रखिए ये फॉर्मूला कि कैश और बैंक में रखे हुए पैसे, ये दोनों ही हमारी संपत्ति है। जो भी हमारे पास कैश है और जो भी हमारे बैंक में पैसे हैं, दोनों हमारी संपत्ति है। तो जब संपत्ति की बात आती है तो हम क्या करेंगे, जब भी संपत्ति जाएगी तो उस संपत्ति को जिस फॉर्म में जा रही हो, चाहे वो कैश के फॉर्म में जा रही हो या बैंक टू बैंक ट्रांसफर हो रही हो, ठीक है, जहां से निकल रही है, जहां से कैश जा रहा है या फिर कैश ही जा रहा है, तो कैश को हम क्या करेंगे, क्रेडिट कर देंगे। ये बात याद रखिएगा। इस बार हम क्या कर रहे हैं, पहले तो जमा किया, इस बार हम पैसे निकाल रहे हैं। कहां से निकाल रहे हैं, सेंट्रल बैंक से निकाल रहे हैं। ठीक है, कितना निकाल रहे हैं, जैसे मान लीजिए पांच सौ रुपए निकाल रहे हैं, निकाला। यहां डेबिट किसको करेंगे, कैश को करेंगे। ठीक है, कैश यहां पे किया हमने, ठीक है, एंटर प्रेस किया और एक्सेप्ट करा लिया, ये एंट्री हो गई। तो कितनी आसान है। अब जब इसको देखना होगा तो यहां से दो बार डी प्रेस कीजिए, गेटवे ऑफ टैली पर आकर के दो बार डी प्रेस कीजिएगा तो गेटवे ऑफ टैली में आ जाइएगा, तो आप आसानी के साथ देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए पांच सौ रुपए वाली एंट्री ये जो है इस तरीके से शो हो रही है। अगर आप इसका प्रिंट निकालना चाहते हैं तो अल्ट के साथ पी प्रेस कीजिए। और कई लोगों का तो ये भी सवाल होता है कि ये पी डी एफ में फाइल नहीं सेव हो रही है, तो उसके भी बारे में मैं एक वीडियो बनाता हूं अभी। ये देखिए, इसको मैं सेव कर रहा हूं बैंक के नाम से, बैंक के नाम से इसे सेव कर रहा हूं और डेस्कटॉप पे कर रहा हूं, कर दिया। अब चलिए ये देखते हैं, ये बैंक यहाँ पे आया हुआ है, तो डबल क्लिक करेंगे, इसको देखेंगे कि कैसा ये प्रिंट दिया हुआ है। तो ये देखिए इस तरह से ये आ गया है हमारे पास। तो पांच सौ रुपए हमने क्या किए हैं, ठीक है, निकाले हैं, कैश निकाला है अपने बैंक से, तो विड्रॉ किया है। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी के साथ कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching this video.